अस्सलाम अलेकूम वीवर्स घरेलों पक्वान में आप सबका सागत है आज हम बनाने जा रहे ही दही की कड़ी उमीद करती हूँ अल्ला के फुदल से आप सब अपने घरों में ठीक ठाक होगे आए देखते हैं दही की कड़ी कैसे बनाए जाती है हाफ लीटर दही 50 गिराम फुटा न्यांग पीस को रख ली पीए तीन हरी मिर्ची छे लसन के कली एक आदा टेबल स्पूर ने काली मिर्ची एक छोटी प्याज थोड़ी कथी मिर पीसने के लिए ये ये पोडर डालने के लिए ये टेबल स्पून नम्मा खाए आदा टेबल स्पून मिर्ची पव टेबल स्पून हल्दी का और पौडर कुथे मिर ये बारिक से तराश के रख लिए हैं थोड़ी ये बजार के लिए हाफ टीस्पून राई लसन करे पाक और एक मीडियम साइज के प्याज इस तरह से कट के रखी है चलिए अब ये मसाला डल के ग्रेंट कर लेंगे थोड़ा पानी डल देखिए अब ये मसाला पिसके रड़ी है अब ये दही के साथ कुछ कर रहा है पहले बगार बगार के ठेंडा कर रहा है बाद में ये मिक्स कर लेंगे देखिए अभी चुले पर विजल रखे है उसमें चार स्पून तेल डाल रहे हूं में प्रेल गरम होने के साथ राई डालू के तेल गरम होने अब ये तेल गरम हो गए उसमें राई यां दाल रहे हूं प्राई इच्छे से शक पटा रही है इसके बार अभी में लसन डाल रहे हूं प्रेश अप्राई प्राई बडाल रहे हूं इसमें गरम डाल रहे हूं में दाल रहे हूं अच्छे से, बाद हमी चलर रा जाएंगा अब इसमें आप में करेपक बाउगे अगे बास यह जो त्यास काट के रिखने हो यह भी दाएंगा यह भी आप फ्राइब करने के बाद है हाफ प्राइब करने के बाद है खटना करके बड़ा हाफ प्राइब होना है अब यह जो भी पीसरा हुआ थाला मसाला हर्या मसाला यह अब इसमें डाल दो यह थोड़ा पखने के बाद इसमें मिल्ची पोडर साल पोडर और तर्बरिक पोडर भी इसमें मिल्च कर दो मसाला अच्छा गुने के बाद अब यह हो गया इसको थेंटा कर लेंगे थेंटा करके इसमें मिक्स करेंगे तही अब यह बगार थंटा हो को है अब इसमें पहले खुटाने का अटा दल को इसमें मिक्स कर लिए थोड़ा पानी दल के इसा फूरा मिक्स कर लिया कैवी यह निया न इसमें न फुटाने कैवी अब इसमें धाइमी दल को अच्छा से मिक्स कर को इसमें अब थोड़ा पानी तो घट भी रख लिए जा हमें थोड़ा पानी दल के मीडियम बनाते ही इसको यह वाइट राइस के साथ है बहुत अच्छा रहता है इसके साथ दही के मिर्चा और पापड मुर्क जोबी इसके साथ तल को चाट लेड़ा इसमें अच्छा रहता है और थोड़ा अब इसके उपर यह कुत्मीर से गार्निशिंग कर देंगे कि सर्व करने के लिए दही की कड़ी बहुत अच्छे से तयार हो गई है वाइट रेस के साथ है इस वीडियो को देखने के लिए आप सब का भावब बहुत शुक्रिया अगर यह वीडियो आपको पसंद आये तो इसे लाइक कमेंटर शेर कीजिए अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ फिर मिलेंगे एक नई रसीपी के साथ आला हाफिस